Hello friends, welcome back to my channel NITU'S COOKING HUB। आज मैं आप लोग के लिए लेके आई हूँ crab masala curry की रेसिपी और इसे मैं आपको बहुत ही इजी स्टेप्स के साथ बताऊंगी। अगर आपने इसे ट्राई नहीं किया है तो एक बार ज़रूर ट्राई करें, ये बहुत ही टेस्टी बनती है, साथ में ये बहुत हेल्दी भी होता है। तो आइए इसे बनाते हैं। Crab masala curry बनाने के लिए यहाँ पे मैंने ये बारह पीसेज क्रैब्स लिए हैं जो कि मीडियम साइज के हैं। तो इसे मैंने वहीं पे बनवा लिया था मार्केट में ही और इसे अच्छे से वॉश कर लिया है। और यहाँ पे देखिए फ्रेंड, ये इस साइज का मैंने लिया है, मीडियम साइज का, तो मैं मसाले उसी हिसाब से आपको बता रही हूँ। और यहाँ पे मैंने ये जो मोटे वाले लेग है बस वही डाल रही हूँ, बारीक वाले को मैं नहीं यूज कर रही हूँ। आप चाहे तो उसे पीस के छन्नी में छान के ग्रेवी में डाल सकते हैं। और अभी मैंने यहाँ पे कढ़ाई ली है, कढ़ाई में चार से पाँच बड़े चम्मच ऑयल डाले हैं, साथ में एक छोटी चम्मच जीरा डाला है। जीरा चटक चुका है तो दो तेज पत्ता डाला है। तो यहाँ पे मैं सरसों तेल में बना रही हूँ, आप चाहे तो रिफाइंड ऑयल में भी बना सकते हैं। और अभी मैंने यहाँ पे लिया है चार बड़े साइज का प्याज, जिसे मैंने बारीक टुकड़ों में कट करके डाला है। आप चाहे तो प्याज को पीस के भी ऐड कर सकते हैं। तो यहाँ पे हमें प्याज को अच्छे से भुनना है तब तक जब तक कि ये सॉफ्ट ना हो जाए। तो यहाँ पे प्याज देखे फ्रेंड अभी थोड़ी सी भून चुकी है, थोड़ा सा गोल्डन भी हो चुका है। तो इस टाइम पे मैं यहाँ पे ऐड कर रही हूँ दो बड़े साइज का टमाटर, जिसे मैंने बारीक टुकड़ों में कट करके ही ऐड किया है। इसे मैंने मिक्स कर लिया है। और अभी दो बड़े चम्मच अदरक डाल रही हूँ, जिसे ग्रेट करके ऐड किया है और इसे भी मैंने मिक्स कर लिया है। साथ में मैं यहाँ पे ऐड कर रही हूँ लहसुन, जो कि एक बड़ा चम्मच ऐड कर रही हूँ। तो यहाँ पे अदरक और लहसुन की क्वांटिटी आपको अच्छे से डालनी है, क्योंकि क्रैब्स में अपना एक स्मेल होता है जो कि अदरक लहसुन अच्छे से डालने से निकल जाता है। तो यहाँ पे हम इन सब चीज़ों को अच्छे से भून लेंगे। और यहाँ पे आप देखें फ्रेंड, ये सारी चीज़ें भून चुकी है। तो इस टाइम पे जो ये क्रैब्स के अंदर से ही ये जो पार्ट निकलता है वो हम इसमें ऐड कर देंगे। ये मसाले में ही हमें भून लेना है। इसे डालने के बाद मैंने दो मिनट भून लिया है और अभी सारे क्रैब्स को हम प्याज में डाल के अच्छे से इसे भुनेंगे। तो यहाँ पे आपको प्याज में इसे ज़रूर भुनना है फ्रेंड, डायरेक्ट अगर आप मसाले में इसे भुनेंगे तो ये इतने अच्छे से नहीं भून पाएगी। तो यहाँ पे गैस की फ्लेम को आपको हाई ही रखनी है और चार से पाँच मिनट इसे अच्छे से भुनना है। और यहाँ पे ये सारी चीज़ें अच्छे से भून चुकी है। तो मैंने अभी इसमें ऐड किया है एक बड़ा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, साथ में मैंने यहाँ पे डेढ़ बड़ा चम्मच ऐड किया है धनिया पाउडर, आधी छोटी चम्मच जीरा पाउडर ऐड कर रही हूँ।
आधी छोटी चम्मच हल्दी पाउडर, आधी छोटी चम्मच ही मैंने डाला है काली मिर्च पाउडर, साथ में नमक स्वाद अनुसार ऐड करें। और अभी हम इन मसालों के अच्छे से भुनाई करेंगे। तो यहाँ पे आप चाहे तो ढक के भी भुने या फिर आप इसे खुला भी भून सकते हैं। और यहाँ पे देखें फ्रेंड, मैं इसे ढक ढक के भून रही हूँ। तो यहाँ पे दो से तीन मिनट पे आपको ओपन करके इसे भुनना है। और जैसे जैसे आप भुनेंगे इसका कलर एकदम चेंज होते जाएगा, बहुत प्यारा सा कलर आपको दिखने लगेगा। और यहाँ पे देखें फ्रेंड, आठ से दस मिनट मैंने इसे भुना है और अभी मैंने ओपन किया और आप इसका कलर देख सकते हैं कि ये पूरी तरह से भुन चुका है। तो इस टाइम पे मैंने दो से तीन कप इसमें पानी ऐड कर दिया है और यहाँ पे इसे मैंने ढक दिया है और चार से पाँच मिनट इसे हम अच्छे से पकाएंगे ताकि ये अंदर तक पक जाए। तो यहाँ पे देखिए फ्रेंड, चार से पाँच मिनट मैंने हाई फ्लेम पे इसे पका लिया है और अभी मैं इसमें ऐड कर रही हूँ थोड़ा सा हरा धनिया, एक छोटी चम्मच गरम मसाला पाउडर ऐड किया है और बस इसे मिक्स कर लिया है। और आप यहाँ पे ग्रेवी देख ले, ग्रेवी आपको जितनी ज़रूरत है आप उतनी बना लें। और यहाँ पे थोड़ी देर ठंडा होने दिया है और आप अभी आप इसका कलर देखें कि कितना टेस्टी दिख रहा है, साथ में ऊपर तेल भी आ चुका है। तो आप इस क्रैब्स की रेसिपी को फ्रेंड ज़रूर ट्राई करें और मुझे कमेंट बॉक्स में बताएं कि आपको मेरी ये रेसिपी कैसी लगी। मेरे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें फ्रेंड, साथ में बेल आइकन को भी प्रेस करें ताकि मेरे आने वाले हर न्यू वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। Thanks for watching.